Hello everyone, welcome back to my channel Kammo dadhich kitchen recipe में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जब भी हम ब्रेड से सैंडविच बनाते हैं या ब्रेड से कोई स्नैक बनाते हैं तो ये साइड की किनारियों को हम कट कर देते हैं और कट की हुई किनारियों को हम अधिकतर डिस्कार्ड कर देते हैं या फेंक देते हैं।
तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कटी हुई ब्रेड की साइड की जो स्लाइसेस है इसका हम बेस्ट यूज़ कैसे कर सकते हैं। जैसे कि हम टिक्की बनाते हैं या कटलेट बनाते हैं या कोई भी स्नैक बनाते हैं तो उसको ऊपर से क्रंची बनाने के लिए हम Bread Crumbs का इस्तेमाल करते हैं। तो आज हम बची हुई ब्रेड Slices Se Breadcrumbs बनाकर तैयार करेंगे। तो Bread Crumbs से आप काफ़ी तरह की रेसिपीज़ बनाकर तैयार कर सकते हैं और आपने यूट्यूब पर Bread Crumbs के काफ़ी तरह की वीडियो देखे होंगे जिसमें ओनली ब्रेड यूज़ की गई है, जिसे तवे में या कढ़ाई में या माइक्रोवेव में ड्राई रोस्ट किया है। लेकिन मैं आपके साथ में बहुत ही इजी वे में बिना लाइट जलाए, बिना गैस जलाए, बिना झंझट के झटपट बनने वाला बची हुई Slices Se Breadcrumbs बनाना सीखेंगे।
तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो Bread Crumbs बनाने के लिए ये मैंने साइड की ब्रेड की Slices को फ्रिज में दो दिन के लिए रख दिया था ताकि ये ड्राई हो जाए। तो जब हम इसको मिक्सी में चलाएंगे तो ये आसानी से पिस जाएगा। अगर आप गीली ब्रेड यूज़ करते हैं तो उससे आपके Bread Crumbs नहीं बनेंगे, इसलिए यहाँ पर आप ब्रेड को तीन चार दिन के लिए या तो आप बाहर रहने दीजिए या आप दो दिन के लिए फ्रिज में रख दीजिए, जिससे कि आपकी जो ब्रेड की Slices है वो ड्राई हो जाएगी। तो Bread Crumbs बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सी जार ले लिया है और अब इसमें हम ड्राई ब्रेड Slices ऐड कर देंगे। तो अब ढक्कन लगा लेंगे और ब्रेड Slices को ग्राइंड कर लेंगे। तो चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, ग्राइंड करने के बाद में Bread Crumbs बनकर तैयार है। तो ये लीजिए, Bread Crumbs बनकर तैयार है। एकदम परफेक्ट Bread Crumbs बनकर तैयार हुआ है। कोई भी ब्रेड का यहाँ पर पीसेज नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पर मैंने एक कंटेनर ले लिया है और अब इस कंटेनर में ये Bread Crumbs को मैं स्टोर करके रख दूँगी। और जब भी मुझे कोई टिक्की बनानी है या कोई कटलेट बनाना है तो उसको क्रिस्पी बनाने के लिए हम ये Bread Crumbs का इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि Bread Crumbs बनाने के लिए काफ़ी सारी ब्रेड की ज़रूरत हो या ब्रेड Slices की ज़रूरत हो। जब भी आप कुछ भी स्नैक बनाएं तो थोड़ा बहुत भी जो भी वेस्टेज निकलता है आप इस तरह से उसका इस्तेमाल करके और Bread Crumbs को एक एयर टाइट कंटेनर में आप इकट्ठा करके और फ्रिज में पाँच छः महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। और आपको जब भी कोई रेसिपी बनानी है तो आप इसको फ्रिज से निकालिए और यूज़ में लीजिए। मैं हमेशा अपने फ्रिज में Bread Crumbs को इस तरह से
स्टोर करके रखती हूँ। तो जब भी कोई रेसिपी बनाएं तो आप इस तरह से Bread Crumbs का इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे समय का भी बचत होगा। तो आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है और ये टिप पसंद आती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे साथ में comment box में अपनी थिंकिंग ज़रूर शेयर करें और मेरे channel को SUBSCRIBE करें और एक बेल आइकन आता है उसको प्रेस कर ले ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मैं मिलूंगी आपको अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।